राजस्थान के अलवर जिले में सित भानगड किले के बारे में आपनी तो सुना ही होगा। भानगड किले में भूतों के होने का दावा किया जाता है। लोगों में इस किले को लेकर भै बना रहता है। इस कारण लोग रात के समय जाने से वहां कतराते हैं। या कहें तो कोई भी रात को इस किले के आसपास नहीं जाना चाता। माना जाता है कि किले के अंदर रात के समय में पायल की आवाजे सुनाई देती हैं। आईए भानगड किले से जुड़े अंसुलजे रोचक तथे के बारे में सभी रहसमें बातें जान लेते हैं। भानगड किले का निर्मान, 27 सताबदी में मान सिंग की छोटे भाई राजा माधो सिंग ने करवाया था, जो कि उस समय अकवर की सीना में जन्रल के पदपर तैनात थे। भानगड राजस्थान के अलबर जिले में सरिस्का रास्टे उद्धान के एक शोर पर है, यह किला बहुत ही प्रसिद्ध है और यह भूता किला के नाम से जाना जाता है। तांत्रिक सिंधू सेवडा का दिल आ गया था और उसने राजकुमारी को हासिल करने के लिए तंत्र मंत्र का सहारा लिया, जिसका राजकुमारी को पता चल गया और उस तांत्रिक को इसके लिए मृत्यों की सजा दी गए। गंगोर युद हुआ तता किले में रहने वाले सभी लोग और राजकुमारी रतनावती मारे गए। आज भी इस किले में मरने वाले लोगों की आत्माई धूमती हैं और चीकती रहती हैं। भानगर्ड किले में कई लोगों और तांत्रिकों के द्वारा भूत प्रेद जैसी घटनाई देखी जाने के दावों के बाद भारा सरकार ने सूरज ढलने के बाद इस किले और आसपास के छेत्रों में लोगों का प्रवेस वर्जित कर रखा हैं। भानगर्ड किले के इस रहसे को समझने के लिए कई वे ग्यानिकों परनोमल एक्सपर्ट बुद्धी जीवियों ने यहाँ पर बहुत खोजबीन की लिकिन वो इसके रहसे से परदा नहीं उठा सकी। भानगर्ड किले की रहसमे घटनाओं के कारण ही पुरा तत्विवाग द्वारा ही किले के प्रवेस द्वार पर इसे भूता घोशित करने का बोड लगाया जा चुका हैं। जिसके अनुसार सुर्योदे से पहले और सुर्यास्त के उपरांत किले में प्रवेस वरजित हैं। भानगर्ड किले की इतनी डरावनी सच्चाए जानकर भी आज रोज हजारों प्रयटक देश और विदेशों से यहां घूमने आते हैं। बानगड किले की कारीगरी की बहुत तारीव की जाती है। इसकी बनावट में मझ्बूट पत्थरों से लेकर सुन्दर सिल्प कलाएं पत्थरों पर हातों की कारीगरी आदी साफ दिखाई देती है। इसमें आपको कई मंदिर भी बने हुए दिख जाएंगे। भानगड किले के आसपास रहने वाले लोगों को आज भी रातों में किले से किसी के रोने और चिलाने की तेज आवाजे आती हैं